नमस्कार, NEWSPLUS देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ में विरल। रुख करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के नए सिरे से खड़ा करने में व्यस्त पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा की संघर्ष गाथा को नए साल के कैलेंडर के जरिए जन जन तक पहुंचाने का अनूठा कार्य किया जा रहा है। प्रियंका गांधी ने दस लाख कैलेंडर यूपी में भेजा है। नव वर्ष के कैलेंडर को हर गांव और शहरों के हर वार्ड तक वितरित करने का निर्देश पदाधिकारियों को दिया गया है।
उत्तर प्रदेश कांग्रेस राज्य के घर गांव हर शहर में पार्टी की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा के करीब दस लाख कैलेंडर के वितरण की तैयारी में कांग्रेस जुटी हुई है। पार्टी की मीडिया कोऑर्डिनेटर लल्लन कुमार के मुताबिक टेबल पर रखे जाने वाले बारह पेज के इस कैलेंडर के हर पेज पर प्रियंका गांधी की तस्वीर होगी। इसमें राजनीति में सक्रिय होने के बाद से उनके अब तक के सफर को दर्शाया गया है। इसमें उनके अलग अलग मूड और एक राजनेता के दयालु स्वभाव की भी झलक मिलेगी। तस्वीरों में प्रियंका को आदिवासी महिलाओं से बात करते, अमेठी में महिलाओं से मिलते, उज्जैन के महाकाल मंदिर में प्रार्थना करते, लखनऊ के गांधी जयंती के कार्यक्रम में भाग लेते, वाराणसी में रविदास जयंती में हिस्सा लेते और हाथरस पीड़िता के परिवार से मिलते दिखाया गया है। पार्टी सूत्रों के मुताबिक ये भी बताया गया है कि कैलेंडर को उत्तर प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में भेजा जाएगा। इसे साल दो हज़ार बाईस में होने वाले अगले विधानसभा चुनाव से पहले प्रियंका गांधी के नेतृत्व में पार्टी का प्रचार करने के लिए डिजाइन किया गया है। अगर सूत्रों की मानी जाए तो कैलेंडर में इस ओर भी इशारा किया गया है कि अगले आने वाले समय में कांग्रेस की तरफ से प्रियंका को मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में पेश किया जा सकता है। Bureau report, news plus.
आज हम आपको ले चलते हैं पातालपुरी के दर्शन कराने, जहां पातालपुरी मंदिर जो कि प्रयागराज में स्थित है। यहां पर अक्षय वट का क्या महत्व है, अक्षय वट का क्या महत्व है, इसकी पौराणिक कथा इसके पीछे की क्या है, क्या मान्यताएं हैं इस मंदिर की, देखती हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में।
हर्ष के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी। इस किले में एक सरस्वती कूप भी बना है, जिसके बारे में कहा जाता है यहाँ से सरस्वती नदी जाकर गंगा यमुना में मिलती थी। Special desk, news plus. Patalpuri और अमर बरगद का पेड़ दोनों एक दूसरे के निकट स्थित है। पातालपुरी मंदिर प्रयागराज किले के अंदर स्थित है। पातालपुरी मंदिर धरती के नीचे स्थित एक मंदिर है, जो इसके नाम से पता चलता है। ये किला अकबर के शासनकाल के दौरान पंद्रह सौ तिरासी में बनाया गया था। पौराणिक कथाओं के अनुसार प्रयाग में स्नान के बाद जब तक अक्षयवट का पूजन एवं दर्शन नहीं हो तब तक लाभ नहीं मिलता है। मुगल सम्राट अकबर के किले के अंदर बने पातालपुरी मंदिर में स्थित अक्षयवट सबसे पुराना मंदिर बताया जाता है। अमर बरगद पेड़ को अक्षयवट के रूप में जाना जाता है।
इस पेड़ को बहुत पवित्र माना जाता है। अमर बरगद के पेड़ के बारे में ये भी कहा जाता है कि जब पूरी दुनिया नष्ट हो जाएगी तब भी ये पेड़ खड़ा रहेगा। मान्यता है कि इस वृक्ष के नीचे जो भी इच्छा व्यक्त की जाती है वो पूरी होती है। ऐसा माना जाता है कि पातालपुरी मंदिर में भगवान राम और प्रहलाद इस मंदिर में आए थे। इस मंदिर में हिंदू देवी देवताओं की खूबसूरत मूर्तियां रखी हुई हैं। यह मंदिर पवित्र संगम के बगल में ही है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान राम ने इस स्थान का भ्रमण किया था। इस मंदिर का उल्लेख चीनी तीर्थयात्री हुआंग तेसेंग के रिकॉर्ड में भी मिलता है, जिन्होंने पांचवी शताब्दी में सम्राट हर्ष के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी। इस किले में एक सरस्वती कूप भी बना है, जिसके बारे में कहा जाता है यहाँ से सरस्वती नदी जाकर गंगा यमुना में मिलती थी। Special desk, news plus.
फिलहाल मेरे यानी अविरल के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत, बाकी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए NEWSPLUS. नमस्कार।